नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ कुण्डली विश्लेषण। आज हम इस वीडियो में कुंडली ले रहे हैं श्री शैलेश कदम जी की, जिनका जन्म है 31 जुलाई 1988 सुबह तीन बजे, परभानी, महाराष्ट्र। शैलेश कदम जी ने अपना कमेंट बॉक्स में कमेंट किया था और उनका प्रश्न ये था कि वो जानना चाहते थे कि जीवन में पैसा कितना है, भाग्य कितना है, भाग्य का साथ है कि नहीं, और एक उनका मुख्य प्रश्न ये था कि क्या उनको राजनीति में सफलता मिलेगी। आपके सम्मुख शैलेश कदम जी की कुंडली है। कुंडली है मिथुन लगन की, पंचमेश शुक्र लगन में बैठा है, धन भाव में सूर्य व बुध की होती है, तृतीय भाव में केतु बैठे हैं सिंह राशि के, सप्तम भाव में भाग्य शनि बैठे हैं और भाग्य भाव में धनेश चंद्रमा बैठे हैं राहु के साथ, लाभेश मंगल दशम भाव में विराजमान है और दशमेश गुरु जो है वो द्वादश भाव में विराजमान है। ये तो है लगन कुंडली। और हम बात करें चंद्र कुंडली की तो लगन में चंद्र और राहु की युति, दूसरे भाव में मंगल, चतुर्थ भाव में वृषभ राशि के गुरु, पंचम भाव में शुक्र, छठे भाव में सूर्य व बुध, सप्तम भाव में केतु और एकादश भाव में शनि। ये कुंडली क्या कह रही है? ये कुंडली ये बता रही है कि शैलेश कदम जी एक सेल्फ मेड इंसान है जो जीवन में जो भी करेंगे अपने ही आधार पे करेंगे, उनको किसी का सहयोग नहीं मिलेगा। इसका सबसे बड़ा रीजन है कि कुंडली में दशमेश जो है द्वादश चला गया। जब किसी भी जातक की कुंडली में दशमेश द्वादश चला जाता है तो ऐसी स्थिति में वो जातक सेल्फ मेड होता है, उसको अपने परिवार से कोई सहायता नहीं मिलती, वो लाइफ में जो भी करता है अपने आप करता है। अब इनका प्रश्न है पैसा, भाग्य और राजनीति में सफलता। इन तीनों बातों को जानने के लिए सबसे पहले हम देखें कि कुंडली राजयोग कैसे दिखा रही है। सबसे पहले राजयोग देखते हैं। हमारी निगाह जाती है इनकी चंद्र कुंडली पर। चंद्र कुंडली में देखिए लग्नेश शनि, चंद्र कुंडली में कुंभ राशि आती है, उसका स्वामी लग्नेश शनि की लग्नन पे दृष्टि। बहुत बड़ा राजयोग की लग्नेश जो है लगन को देख रहा है। लगन कुंडली में दशम भाव में मंगल विराजमान है लाभ लाभेश होकर, और जो चंद्र कुंडली है उसमें दशम भाव का स्वामी द्वितीय भाव में चला गया, यानी दशमेश द्वितीयस्थ हो गया। लगन कुंडली में पंचमेश शुक्र और भाग्य शनि का पूर्ण दृष्टि संबंध, दो त्रिकोण के स्वामी जो धन स्थान होते हैं लग्नेश, पंचमेश शुक्र और भाग्य शनि का पूर्ण दृष्टि संबंध। और अगर हम चंद्र कुंडली की बात करें तो भाग्य शुक्र व लग्नेश शनि का पूर्ण दृष्टि संबंध।
लगन कुंडली में भाग्य शनि की अपने भाग्य भाव पर दृष्टि है और अगर हम चंद्र कुंडली की बात करें तो चंद्र व गुरु केंद्र में बैठकर गज केसरी योग बना रहे हैं। तो ये इस बात का संकेत है कि जातक की कुंडली में पर्याप्त योग है। अब जातक का भाग्योदय का वर्ष क्या आता है? जातक के भाग्य भाव में आती है कुंभ राशि। कुंभ राशि में शनि के स्वामी होते हैं शनि और वो जाके बैठे हैं सप्तम भाव में। तो जातक का भाग्योदय वर्ष बनता है या तो छत्तीसवां या बयालीसवां। जातक की प्रकृति क्या है? पंचम भाव, पंचमेश जो है लगन में विराजमान है। जातक भावुक प्रवृत्ति का है, संवेदनशील है, विविधता प्रेमी है। जातक को अलग अलग तरह की बातें करने का शौक है। एक जैसी बात करता है तो जातक ऊब जाता है। और क्योंकि द्वादश शुक्र लगन में है, जातक काफी खर्चीला है। कुंडली दो बातों में पैसे की कमी दिखाती है, एक तो द्वादश शुक्र का लगन में होना और एक धन भाव में तृतीय सूर्य का बैठना, जो इस बात का संकेत देती है कि पैसा आता है वो जातक का चला जाता है। अब ये तो कुंडली की प्रकृति है जो कुंडली के अधिकारी है कि राजयोग भी है, भाग्योदय कब होगा, जातक की प्रकृति कैसी है। अब हम जातक के प्रश्नों पे आते हैं। जातक का ये मानना था कि ना मेरे पास पैसा है, ना मुझे अभी भाग्य का साथ मिला हुआ है, मेरे हर काम में बाधा आती है। उसका रीजन क्या था कि अभी अगस्त 2019 तक जातक की गुरु की दशा चल रही थी। मिथुन लगन में गुरु जो हैं सप्तम भाव के स्वामी होते हैं, सप्तम और दशम भाव के स्वामी। सप्तम भाव है बाधा स्थान, बाधा स्थान के स्वामी गुरु होकर बारहवें घर में गए हुए थे, इसलिए जातक की जिंदगी में हर तरह की बाधा आ रही थी और जातक को बार बार कष्ट हो रहा था। जातक को वो मिल नहीं रहा था जो जातक को मिलना चाहिए था। और एक बात कुंडली में बड़ी महत्वपूर्ण है कि आप लगन कुंडली देखिए या चंद्र कुंडली देखिए, कुंडली के लगन पर शनि की दृष्टि है। लगन कुंडली में शनि की दृष्टि सप्तम और चंद्र कुंडली में शनि की दृष्टि तृतीय, जो इस बात का संकेत दे रही है कि अब कुंडली में शनि का प्रभाव हो जाता है तो जीवन में सारे काम लेट होते हैं। और वैसे भी जातक का भाग्योदय इस समय जातक बत्तीस वर्ष का है, जातक का भाग्योदय या तो छत्तीसवें वर्ष में या बयालीसवें वर्ष में होगा। जातक जानना चाहता है क्या उसको भाग्य का साथ मिलेगा? हाँ, भाग्य का साथ मिलेगा, क्योंकि भाग्य शनि की दशा अब अगस्त 2019 से भाग्य शनि की दशा शुरू हो गई है, जो केंद्र में बैठे हैं। ये दशा उनके सारे राजयोग को फलीभूत करेगी, जो भी मैंने इनके राजयोग बताए हैं। जातक चाहे तो राजनीति में से सफलता मिल सकती है। इतने राजयोग के अलावा एक बहुत बड़ा राजयोग भी जातक की कुंडली में है कि उसकी कुंडली में, चंद्र कुंडली में चतुर्थ भाव का स्वामी पंचम में बैठा है। अगर किसी जातक की कुंडली में चतुर्थेश पंचमस्त हो जाता है तो ऐसी स्थिति में जातक जिंदगी में ऐसा काम कर जाता है कि लोग उसे याद रखते हैं। साथ ही दशम भाव में बैठ के मंगल इस बात का संकेत दे रहा है कि जातक अगर राजनीति में जाता है तो जातक जो निचला पिछड़ा तबका है, जो शोषित लोग हैं, उनके लिए दबा के काम करेगा और हर तरीके से उन लोगों के लिए काम करेगा और निश्चित रूप से उन जातक के का राजनीति में जाने से उन लोगों को बहुत फायदा होगा जो समाज में गरीब लोग हैं और पिछड़े हुए लोग हैं।
ये तो है कि जातक को राजनीति में सफलता मिल सकती है, लेकिन इसके अलावा भी कुंडली कुछ और संकेत दे रही है। एक संकेत ये दे रही है कि ये सारे राजयोग इस बात का संकेत दे रहे हैं कि जातक की सरकारी नौकरी भी लग सकती है। जैसे जातक ने बताया कि वो बी एम एस डॉक्टर है और जनरल प्रैक्टिस करता है, तो मैं जातक को कहूँगी वह सरकारी नौकरी के लिए प्रयास करे। इसके अलावा शनि की महादशा चल रही है और शनि सप्तम भाव में बैठे हैं, यात्रा के भाव में, और तीसरे और नवम भाव में केतु और राहु बैठे हैं। जातक को जीवन में विदेश जाने के बहुत अधिक अवसर मिलेंगे और वह विदेश जाएगा और उसको विदेश जाने से लाभ भी होगा। तो जातक का ये मानना कि मेरी लाइफ में पैसा नहीं है या भाग्य नहीं है, भाग्य का पूरा साथ है, भाग्य भाव पूरी तरह बली है, क्योंकि भाग्य शनि की भाग्य भाव पर दृष्टि है। भाग्य को, भाग्य के लेके कोई कमी नहीं है। चंद्र कुंडली में भी भाग्येश जो है त्रिकोण भाव में बैठा है, जातक के भाग्य में कोई कमी नहीं है। हाँ, जातक की दशा खराब चल रही थी। और पैसे की बात करें तो धन स्थान जो होते हैं पंचमेश और नवमेश, उनका जातक की कुंडली में पूर्ण संबंध आ रहा है। जातक का लग्नेश बुध जो है वो धनभाव में बैठा है और जब लग्नेश धनभाव में चला जाता है तो जातक को कभी धन की कमी नहीं रहती, लेकिन लग्नेश जब धन भाव में जाता है तो उस भाव की वृद्धि करता है। ज्योतिष में सिद्धांत है कि लग्नेश जिस भाव में जाएगा उस भाव की वृद्धि करेगा, इसलिए यहाँ पे लग्नेश धन भाव में गया है, इसलिए जातक के पास कभी पैसे की कमी नहीं होगी। मेरे एक उपाय के तौर पर जातक को शुक्ल पक्ष के शुक्रवार को हीरे की या अमेरिकन डायमंड धारण, या तो हीरा धारण कर ले, छोटा सा कोई कनी ले ले, या अमेरिकन डायमंड धारण करे मध्यमा उंगली में, जो सबसे बड़ी उंगली होती है उसमें, चांदी में या प्लेटिनम में, क्योंकि मिथुन लगन का सबसे योगकारी ग्रह है शुक्र। अगर जातक हीरा या अमेरिकन डायमंड धारण करता है उसको धन की कमी नहीं होगी और जीवन में सफलता मिलेगी। जातक की कुंडली में योग है कि जैसे जैसे जातक की एज बढ़ेगी, जातक का सर्वाष्टक वर्ग भी देखा मैंने, जैसे जैसे जातक की एज बढ़ेगी जातक के जीवन में सुख सुविधाएं बढ़ती जाएंगी। बचपन से जो जातक का समय था वो धीरे धीरे आगे बढ़ के जातक के जीवन में सुख और सुविधाएं और सारी खुशियां आती जाएंगी। एक कुंडली थोड़ी सी चिंता की बात बता रही है कि जातक को अपनी हेल्थ का विशेष रूप से ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि एक तो अष्टमी शनि की दृष्टि लगन पर है और एक द्वादश शुक्र लगन में विराजमान है, और एक क्योंकि लगन में जल तत्व राशि का ग्रह बैठा है और लग्नेश बुध भी जल तत्व राशि में गया है, तो आगे चलकर जातक का वजन बढ़ने की पूरी संभावना है। इसलिए वजन बढ़ने के साथ ही बीपी वगैरह की कई तरह की प्रॉब्लम जातक को हो सकती है, क्योंकि चतुर्थ भाव पर मंगल की भी दृष्टि है और पंचम भाव पर भी मंगल की दृष्टि है। जातक को अपने हार्ट का भी ध्यान रखना है, क्योंकि चतुर्थ भाव पर शनि की भी दृष्टि है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। इसलिए मैं कहूँगी कि जातक जो है अपने कैरियर के साथ साथ अपनी हेल्थ का भी पूरा ध्यान रखे, क्योंकि कुंडली इस बात का संकेत दे रही है कि जैसे जैसे जातक की उम्र बढ़ेगी उसका वजन बढ़ेगा, वेट गेन करेगा जातक, और वजन बढ़ने के साथ ही जातक को हेल्थ के संबंध में कई तरह की प्रॉब्लम होंगी। तो इसलिए जातक अपनी हेल्थ का ध्यान रखे।
तो कुंडली में किसी भी चीज़ की कमी नहीं है, पूरे राजयोग है। अब जातक के ऊपर निर्भर करता है वो राजयोग कैसे अपनाता है। मेरी जातक को ये राय है कि जब तक बयालीसवें वर्ष तक उसका भाग्योदय नहीं होता, वो कम से कम सरकारी जॉब करे। सरकारी जॉब से उसके लाइफ में एक स्थिरता आएगी। उसके बाद जब उसकी बुध की दशा आएगी, जो उसके लग्नेश और चतुर्थेश की दशा आएगी, तो जातक को राजनीति में प्रवेश करना चाहिए। जब तक लाइफ में जातक जो है सेटल हो जाएगा, उसकी सामाजिक ज़िम्मेदारी सारी पूरी हो जाएगी और वो राजनीति में पूरा मन लगा के काम कर सकेगा। वैसे जातक चाहे तो अभी भी राजनीति में जा सकता है, उसका सरकार की तरफ़ से धन और लाभ मिलने का पूरा समय है। जातक को विदेश जाने का जब भी अवसर मिले, जातक को विदेश जाना चाहिए। विदेश जाने से जातक को हमेशा लाभ होगा। तो दर्शकों, मेरा ये था कुण्डली विश्लेषण। श्री शैलेश कदम जी की मैंने कुंडली में अपनी तरफ़ से बताने की कोशिश करी कि उनकी कुंडली क्या क्या बता रही है। आपको मेरा कुण्डली विश्लेषण कैसा लगा, आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। इसके साथ ही दर्शकों, अपना वीडियो समाप्त करने से पहले मेरी आप सबसे प्रार्थना है कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।